Nikhil ने एक प्राइवेट college से अपना बीटेक इन सिविल कंप्लीट किया और लकीली उसकी जॉब झारखंड के एक छोटे से शहर में लग गई। उसका ऑफिस साइट ऑफिस था, तो उसे वहां जल्दी ही शिफ्ट होना था और वो हो भी गया। ये शहर निखिल के लिए बिल्कुल नया था। तीन तरफ से पहाड़ों से घिरा ये शहर, जहां अगर आप घूमने निकले तो थोड़ी दूर जाकर ये खत्म हो जाता था। निखिल घूमने का उतना शौकीन नहीं था, तो वो जल्दी ही ऑफिस ज्वाइन करके कंस्ट्रक्शन साइट पर जाने लगा। दरअसल निखिल जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था वो एक ब्रिज प्रोजेक्ट था जो नदी पर बनना था, तो ज़्यादा वक्त नदी के किनारे ही बीतता था। 27 दिसंबर 2021, निखिल रोज की तरह साइट पर था। यही कुछ शाम के 5 या 6 बज रहे होंगे। सब कोवर्कर्स धीरे धीरे कैंप लौटने लगे। ठंड की शाम थी तो रात जल्दी ही हो जाती थी और धुंध में कुछ दिखाई भी नहीं देता था। निखिल के किसी दोस्त ने कहा, भाई चलना यार, बाकी काम बाद में कर लियो। तो निखिल ने कहा, तुम लोग चलो, मैं बाइक से आ जाऊंगा। थोड़ी देर बाद निखिल के पैर से कुछ लगा। वो एक छोटा सा फोन था। निखिल को लगा कि किसी वर्कर का गिर गया होगा, कल वो पूछ के दे देगा। तो उसने उसे उठा लिया। फोन ऑन था, लेकिन उसमें कोई सिम कार्ड नहीं था। निखिल को ये देखकर थोड़ा अजीब तो लगा, लेकिन वो उसे इग्नोर करते हुए फोन जेब में रख लिया और बाइक पर बैठा ही था कि एक एसएमएस आया। उसे लगा उसके फोन पर आया होगा, तो उसने अपना फोन चेक किया, लेकिन उस पर कोई एसएमएस नहीं था। तब तक एक बार और अलर्ट आया। इस बार फोन वाइब्रेट भी किया। ये मैसेज उस छोटे वाले फोन पर आ रहा था। निखिल ने सोचा, इसमें तो सिम कार्ड नहीं है, फिर इसमें मैसेज कैसे आ सकता है। उसने फोन निकाला तो एक मैसेज आया था, thank you for pick up the phone from the ground. उसने मैसेज का टाइमिंग चेक किया तो वह तुरंत का ही आया मैसेज था। अब निखिल को कुछ अजीब लग रहा था। उसने फोन को जेब में रखा और फिर बाइक स्टार्ट करके जल्दी से रूम आ गया। रूम आने के बाद उसने फोन निकाला और बिना देखे उसे ड्रॉअर में डाल दिया और रोज की तरह खाना खा के सोने चला गया। रात के तकरीबन 2 या 3 बजे निखिल ने सुना कि किसी का फोन आ रहा है।
तो उसने सोचा एक दो बार इग्नोर कर दें, शायद जो भी होगा सुबह बात कर लेंगे। लेकिन वो फोन दो बार, फिर चार बार और अब बार बार आ रहा था। निखिल बड़बड़ाता हुआ उठा, लेकिन फिर उसने सोचा मेरा तो फोन मेरे पास है, फिर कॉल किस पर आ रहा है। फिर निखिल को लगा यह आवाज तो ड्रॉअर में रखे फोन से आ रही है। उसने फोन को जोर से गाली दी और फिर फोन की तरफ बढ़ा। रिंग बजते ही जा रही थी। उसने फोन निकाला और डरते डरते फोन उठाया। उधर से आवाज आई, गाली नहीं देते, बैड हैबिट। और उसके बाद सबने बस निखिल की चीख सुनी। निखिल आज भी लापता है। लोग कहते हैं उस रात के बाद उसे देखा नहीं गया। तो आप कोई गिरा हुआ फोन मत उठाइएगा। मैं हूं अनुकरण और आप सुन रहे थे वो कुछ तो था season 1।